नमस्कार दोस्तों, कथा मंथन में आपका स्वागत है। कथा मंथन में आज की कहानी है ज्योति, लेखक मुंशी प्रेमचंद। इस कहानी में लेखक ने प्रेम से कहे शब्दों का वर्णन किया है कि प्रेम के शब्द में कितना जादू है। वह बड़े से बड़े झगड़े को भी कैसे पल में शांत करवा देता है। विधवा हो जाने के बाद बूटी का स्वभाव बहुत कटु हो गया था। जब बहुत जी जलता था तो वह अपने मृत पति को ही कोसने लगती कि आप तो सिधार गए, मेरे लिए सारा जंजाल छोड़ गए। अब इतनी जल्दी जाना ही था तो बिहाना किस लिए किया? घर भून भांग नहीं, चले थे ब्याह करने। वह चाहती तो दूसरी सगाई कर लेती। अहीरों में इसका रिवाज है, देखने सुनने में भी बुरी ना थी। दो आदमी तैयार भी थे, लेकिन बूटी पतिव्रता कहलाने के मोह को न छोड़ सकी और सारा क्रोध उतरता तो बड़े लड़के मोहन पर, जो अब सोलह साल का था। सोहन अभी छोटा था और मैना लड़की थी। ये दोनों भी किसी लायक न थे। अगर यह तीनों ना होते तो बूटी को इतना कष्ट क्यों होता, जिसका थोड़ा सा काम कर देती वही रोटी कपड़ा दे देता। पति उसके सिर गृहस्थी का यह भार पटक कर क्यों चला गया, उसे यही गिला था। बेचारी का सर्वनाश ही कर दिया। ना खाने का सुख मिला, ना पहनने ओढ़ने का, ना और किसी बात का। इस घर में क्या आई मानो भट्टी पड़ गई। उसी मोहल्ले में उसकी बिरादरी में कितनी औरतें थीं जो उससे जेठ होने पर भी गहने झमकाकर, आंखों में काजल लगाकर, मांग में सिंदूर की मोटी सी रेखा डालकर मानो उसे जलाया करती। इसलिए जब उनमें से कोई विधवा हो जाती तो बूटी को एक तरह की खुशी होती। यह सारी जलन वह लड़कों पर निकालती, विशेषकर मोहन पर। वह शायद सारे संसार की स्त्रियों को अपने ही रूप में देखना चाहती थी। उसकी वंचित लालसा जल ना पाकर ओस चाट लेने में ही संतुष्ट होती थी। फिर यह कैसे संभव था कि वे मोहन के विषय में कुछ सुने और पेट में डाल ले। ज्यों ही मोहन संध्या समय दूध बेचकर घर आया, बूटी ने कहा, देखती हूँ तू अब सांड बनने पर उतारू हो गया है। मोहन ने प्रश्न की भाव से देखा, कैसा सांड, क्या बात है अम्मा? तू रुपया से छिप छिप कर हंसता बोलता नहीं, उस पर कहता है कैसा चांद, तुझे लाज नहीं आती? घर में पैसे की तंगी है और वहाँ उसके लिए पान लाए जाते हैं, कपड़े रंगाए जाते हैं। मोहन ने विद्रोह भाव का भाव धारण किया। अगर उसने मुझसे चार पैसे के पान मांगे तो क्या करता? कहता कि पैसों दो तो लाऊंगा, अपनी धोती रंगाने को धोती दी तो रंगा दी। टोली में एक तू ही बड़ा धन्ना सेठ है ना, और किसी से उसने क्यों ना कहा? यह वह जाने, मैं क्या बताऊं, तुझे छैला बनने की सूझती है।
घर में तो कभी एक पान लाया नहीं, यहाँ पान किसके लिए लाता? क्या तेरे लेखे घर में सब मर गए हैं? मैं ना जानता था तुम पान खाना चाहती हो। संसार में एक रुपया ही पान खाने का जोग है। शो शौक सिंगार की भी तो उम्र होती है। बूटी जल उठी। उसे बुढ़िया कह देना उसकी सारी साधना पर पानी फेर देना था। इतना कठोर आघात इन्हीं बच्चों के पीछे उसने अपनी जवानी धूल में मिला दी। उसके आदमी को मरे आज पाँच साल हुए, तब उसकी चढ़ती जवानी थी। तीन बच्चे भगवान ने उसके गले मर दिए। नहीं, अभी वह है, है क्या दिन की चाहती तो आज भी वह ओट लाल किए पाँव में महावर लगाए अनवट बिछुए पहने मटकती फिरती। यह सब कुछ उसने इन लड़कों के कारण त्याग दिया और मोहन उसे बुढ़िया कहता है। अगर रुपया उसके सामने खड़ी कर दी जाए तो वह चुहिया सी लगे, फिर भी वह जवान है और बूटी बुढ़िया है। बोली, हाँ हाँ और क्या, मेरे लिए तो ये फटे चिथड़े पहनने के दिन है। तेरा बाप मरा था तो मैं रुपया से दो ही चार साल बड़ी थी। उस वक्त कोई घर कह लेती तो तुम्हारा पता नहीं क्या होता, गली गली भीख मांगते फिरते। तू कह देती हूँ, तू एकदम उससे नहीं बोलेगा। मोहन ने डरते डरते कहा, मैं उसे बात दे चुका हूँ अम्मा। कैसी बात? सगाई की। अगर रुपया मेरे घर आई तो झाड़ू मारकर निकाल दूंगी। यह सब उसकी माँ की माया है, मेरी कुटनी से मेरे लड़के को मुझसे छीन लेती है। मोहन ने व्यथित कंठ से कहा, अम्मा ईश्वर के लिए चुप रहो, क्यों अपना पानी आप खोती हो? मैंने समझा था चार दिन में मैना अपने घर चली जाएगी, तुम अकेली पड़ जाओगी, इसलिए उसे लाने की सोच रहा था। तू आज से यहीं आंगन में सोया कर और गाय भैंसे बाहर पड़ी रहेंगी। पड़ी रहने दे, कोई डाका नहीं पड़ा जाता है। तुम्हें क्या मुझ पे संदेह है? हाँ है। तो मैं यहाँ ना सोऊंगा, तो घर से निकल जा, जैसी तेरी इच्छा। मैना ने भोजन पकाया। मोहन ने कहा, मुझे भूख नहीं है। बूटी उसे मनाने ना आई। मोहन का युवक हृदय माता के इस कठोर शासन को किसी तरह स्वीकार नहीं कर पा रहा था। उसका घर है, ले ले, अपने लिए दूसरा कोई सिंगारना ढूंढ लेगा। रुपया ने उसके रूखे जीवन में एक स्निग्धता भर दी थी। अब वह कौन मुंह लेकर उसके पास जाए, क्या कहे? अम्मा ने मुझे तुझसे मिलने को मना कर दिया है। नहीं, यह नहीं हो सकता। वह घर की परवाह नहीं करेगा। वह रुपया के साथ माँ से अलग रहेगा, इस जगह नहीं किसी दूसरे मोहल्ले में। तभी उसे चूड़ियों की झनकार सुनाई दी। रुपया आ रही थी। हाँ वही। उसने सिरहाने आकर मोहन से बोला, सो गए क्या? घड़ी भर से तुम्हारी राह देख रही हूँ, आए क्यों नहीं? मोहन नींद का बहाना किए पड़ा रहा। फिर से रुपया ने उसका सिर सहलाकर किया, सो गए क्या? उस कोमल उंगलियों में के स्पर्श में क्या सिद्धि थी कौन जाने। मोहन की सारी आत्मा झंकृत हो गई। रुपया ने फिर उससे कहा, सो गए क्या? हाँ, जरा नींद आ गई थी। रूपा, तुम इस वक्त क्यों आई? कहीं अम्मा देख ले तो तुम्हें मार डाले। तुम आज आए क्यों नहीं? अम्मा से लड़ाई हो गई। क्या कहती थी? बोली, रुपया से बोलेगी तो प्राण दे दूंगी। तुमने पूछा नहीं वह रुपया से क्यों चिढ़ती है? अब क्या बताऊं, उनको तुम्हारा खाना पहनना बनना संवरना रास नहीं आता।
तो अब तुमको मुझसे दूर रहना पड़ेगा, मेरा तो जी ना मानेगा। रूपा बोली, ऐसी बात करोगी तो मैं तुम्हें लेकर भाग जाऊंगा। तुम बस रोज़ एक बार एक बार मेरे पास आ जाया करो, मैं तो उससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहती हूँ। और अम्मा बिगड़ेगी तो मैं समझ गई तुम मुझसे प्यार नहीं करते, इसी से मैं घर के किवाड़ खटके तो रुपया भाग गई। अगले दिन मोहन जब सोकर उठा तो इसके हृदय में आनंद का सागर सा भरा हुआ था। वह सोहन को बराबर डांटता रहता था। सोहन आलसी था, घर के काम धंधे में उसका जी न लगता था। लेकिन आज वह आंगन में बैठा अपनी धोती में साबुन लगा रहा था। मोहन को दे, देखते ही वह साबुन छिपाकर भाग जाने का अवसर खोजने लगा। मोहन ने मुस्कुराकर कहा, क्या धोती बहुत मैली हो गई है सोहन? धोबी को क्यों नहीं देते? इन शब्दों के में स्नेह की गंध आई। धोबिन पैसे मांगती है भैया, अम्मा से ले लो। अम्मा नहीं देंगी तो मुझसे ले लो, कहकर उसने इकन्नी उसकी ओर फेंक दी। सोहन बहुत प्रसन्न हुआ। भाई और माता दोनों ही उसे धिक्कारते थे। बहुत दिनों बाद आज स्नेह की मधुरता का स्वाद मिला। इकन्नी उठा ली और धोती को वहीं छोड़कर गाय को खोलकर ले चला। मोहन बोला, तुम रहने दो, मैं इसे ले जाऊंगा। सोहन ने पगहिया भाई को लेकर दे दी। तुम तुम्हारे चिल्लम लाऊं भाई? जीवन में आज पहली बार सोहन ने भाई के प्रति ऐसा सद्भाव प्रकट किया। इसमें क्या रहस्य है ये मोहन की समझ में ना आया। बोला, आग हो तो रख लाओ। मैं ना सिर के बाल खोले आंगन में घरौंदा बना रही थी। मोहन को देखते ही उसने अपना घरौंदा बिगाड़ दिया और आंचल में बाल छिपाकर रसोई घर में बर्तन उठाने चली। मोहन ने पूछा, क्या खेल रही है मैना? मैना बोली, कुछ नहीं। तू तो बहुत अच्छे घरौंदे बनाती है। मैना का रुआंसा चेहरा खिल उठा। प्रेम के शब्द में कितना जादू है, मुंह से निकलते ही जैसे सुगंध फैल जाती है। जिसने सुना उसका हृदय खिल उठा। मैना उस मोहन को दिखाने के लिए फिर से घरौंदे बनाने बैठ गई। मोहन ने उसके उलझे हुए बालों को सुलझाते हुए कहा, तेरी गुड़िया का ब्याह कब है रे मैना? नैता देते तो कुछ मिठाई खाने को मिले। मैना का मन आकाश में उड़ने लगा कि अब भैया पानी मांगे तो वह लोटे को राख से खूब चमचमा कर पानी लाएगी। अम्मा पैसे नहीं देती, गुड्डा तो ठीक हो गया, ठीका कैसे भेजूं? कितने पैसे लेगी? एक पैसे के बतासे लूंगी, एक पैसे का रंग, जोड़े तो रंगे जाएंगे ही, तो दो पैसे में तेरा काम चल जाएगा। हाँ, दो पैसे दे दो भैया, तो मेरी गुड़िया का ब्याह धूमधाम से हो जाए। मोहन ने पैसा देकर मैना को दिखाया। फिर मैना उसे लेकर अपनी सहेलियों को विवाह का न्योता देने के लिए भाग गई। उसी वक्त बूटी गोबर का झव्वा लिया आ पहुंची। मोहन को खड़े देखकर कठोर स्वर में बोली, अभी तक मटर गश्ती हो रही है, भैंस कब धोएगी? आज बूटी को मोहन ने विद्रोह भर जवाब ना दिया, जैसे उसके मन में माधुर्य का कोई स्रोत सा खुल गया था। माता को गोबर का बोझ लिए देखकर उसने झौवा उसके सिर से उतार दिया। बूटी ने कहा, रहने दे रहने दे, जाकर भैंस दो, मैं गोबर लिए जाती हूँ। इतना भारी बोझ क्यों उठा लेती अम्मा, बुला क्यों नहीं लेती मुझे? माता का हृदय वात्सल्य से गदगद हो उठा। तू जा अपना काम देख, मेरे पीछे क्यों पड़ा रहता है? गोबर निकालने का काम मेरा है, तो दूध कौन धोएगा? वह भी मैं करूँगा। तू इतना बड़ा जोधा है, सारे काम कर लेगा, जितना कहता हूँ उतना ही लूँगा। तो मैं क्या करूँगी? तुम लड़कों के से काम लो, तुम्हारा धर्म है।
आज मोहन बाजार से दूध पहुंचाकर लौटा तो पान, कत्था, सुपारी और एक छोटा सा पानदान और थोड़ी सी मिठाई लाया। बूटी बिगड़ कर बोली, आज पैसे कहीं फालतू मिल गए थे क्या जो इस तरह उड़ाएगा? मैंने तो एक पैसा नहीं उड़ाया अम्मा, पहले मैं समझता था तुम पान नहीं खाती, तो क्या अब खाऊंगी? हाँ हाँ क्यों नहीं, जिसके दो दो जवान बैठे हैं वह क्या इतना शौक भी ना करे। बूटी के सूखे कठोर हृदय में कहीं से कुछ हरियाली निकल आई। एक नन्ही सी कपोल थी, लेकिन उसके अंदर कितना जीवन, कितना रस था। उसने मैना और सोहन को एक एक मिठाई दे दी और फिर मोहन को देने लगी। मिठाई तो मैं लड़कियों के लिए लाया था अम्मा, तो तू क्या बूढ़ा हो गया है? इन लड़कों के सामने तो बूढ़ा ही हूँ, लेकिन मेरा बेटा तो मेरे सामने लड़का ही है ना। फिर बूटी ने पानदान पानदान खोलकर देखने लगी। आज जीवन में पहली बार उसे सौभाग्य प्राप्त हुआ। धन्य भाग। पति के राज में भी जिस विभूति के लिए तरसती रही वह लड़के के राज में मिली। पानदान में कई कुल्लियां हैं, दो छोटी छोटी चिमचियां हैं, ऊपर कड़ा लगा हुआ है, जहां चाहो लटका कर ले जाओ। ऊपर की तश्तरी में पान रखे जाएंगे। ज्यों ही मोहन बाहर चला गया, उसने पानदान को मांझ मांझ कर चूना कत्था भरा, सुपारी काटी, पान को भिगोकर तश्तरी में रखा, तब एक बीड़ा लगाकर खाया। उस बीड़े के रस ने जैसे उसके वैधव्य को कटुता के से स्निग्ध कर दिया। मन की प्रसन्नता व्यवहार में उदारता बन जाती है। अब वह घर में नहीं बैठ सकती थी। उसका मन इतना गहरा नहीं है कि इतनी बड़ी विभूति उसमें जाकर गुम हो जाए। एक पुराना आईना पड़ा हुआ था, उसने अपना मुंह देखा, ओठों पर लाली तो नहीं है। मुंह लाल करने के लिए उसने थोड़ा ही पान खाया। धनिया ने आकर कहा, काकी तनिक रस्सी दे दो। कल बूटी ने साफ कह दिया था, मेरी रस्सी गांव भर के लिए नहीं है, रस्सी टूट गई है तो बनवा लो। लेकिन आज धनिया प्रसन्न है। उसने सद्भाव से रस्सी निकाल करके दे दी और पूछा, लड़के के दस्त बंद हुए धनिया? उदास मन से धनिया बोली, नहीं काकी, आज तो दिन भर दस्त आए, जाने दांत आ रहे हैं। पानी भर ले तो चला देखूं दांत ही है ना या कुछ और फसाद है, किसी की नज़र वजर तो नहीं लग गई? कौन जाने किसकी आंख फूटी है। चंचल लड़का है, सबको नज़र का डर लगा रहता है, जाते ही चुमकार कर बुलाए झट से सबकी गोद में चला जाता है। अरे कभी कभी माँ की भी नज़र लग जाती है। धनिया पानी लेकर आई तो बूटी उसके साथ बच्चे देखने को चली। तू अकेली है आजकल, घर के काम धंधे में असुविधा नहीं होती? नहीं अम्मा, रुपया आ जाती है, घर का कुछ काम कर देती है, नहीं तो अकेले मरण हो जाए। बूटी को आश्चर्य, रुपया को तो उसने केवल तितली समझ रखा था। रुपया कर देती है? हाँ काकी, बेचारी बड़ी सीधी है, झाड़ू लगा देती है, चौका बर्तन कर देती है और लड़के को भी संभाल लेती है। गाढ़े समय में कौन किसको ऐसा पूछता है, उसे तो अपनी मिस्सी काजल से छुट्टी नहीं मिलती। यह तो अपनी अपनी रुचि है का, काकी, मुझे तो इसी मिस्सी काजल वाली ने जितना सहारा दिया उतना कोई भक्तिन भी ना देती।
मैंने कुछ दे तो नहीं दिया, पर हाँ जब तक जीऊँगी उसका नाम गाऊं। तू उसके गुण अभी नहीं जानती धनिया। पान के लिए कहाँ से पैसा आते हैं, किनारदार साड़ियाँ कहाँ से आती हैं। मैं इन सब बातों में नहीं पड़ती काकी। फिर शौक श्रृंगार करने का किसका जी नहीं चाहता, खाने पहनने की तो यही उम्र है। धनिया का घर आ गया। आंगन में रुपया बच्चे को गोद लिए थपक रही थी। बच्चा सो गया था। धनिया ने बच्चे को खटोले पर सुला दिया। बूढ़ी ने बच्चे के सिर पर हाथ रखा और पेट में धीरे धीरे उंगली गड़ाकर देखा। नागी नाभि पर हींग का लेप करने को कहा। रुपया बेनिया लाकर उसे झलने लगी। बूटी ने कहा, ला बेनिया मुझे दे, मैं डुला दूंगी तो क्या छोटी हो जाऊंगी काकी? तू दिन भर यहाँ काम धंधा करती है, थक गई होगी। तू उतनी भली मानस हो और यहाँ लोग कहते हैं कि तुम बिना गाली दिए बात नहीं करती, मारे डर के तुम्हारे पास ना आई। बूटी मुस्कुराने लगी। लोग झूठ तो नहीं कहते, मैं आंखों तो देखी मानूं, कानों की सुनी। आज रुपया आंखों में काजल लगाए, पान खाए, रंगीन साड़ी पहनी हुई थी, किंतु आज बूटी को मालूम हुआ इस फूल में केवल रंग नहीं सुगंध भी है। उसके मन में रुपया से जो घृणा थी वह किसी देवी मंत्र सी धुल गई। कितनी सुशील लड़की है, कितनी लज्जातुर, कितनी मीठी बोली है। आजकल की लड़कियां अपने बच्चों की परवाह नहीं करती है तो दूसरों के लिए मरती है। सारी रात धनिया के लिए लड़के के लिए जागती रही। आज रुपया बूटी को सुंदर लगी। ठीक तो है, अभी शौक श्रृंगार न करेगी तो कब करेगी। शौक श्रृंगार इसलिए बुरा लगता है कि ऐसे आदमी अपने भोग विलास में मस्त रहते हैं। किसी के घर में आग लग जाए तो उन्हें मतलब नहीं, उनका काम तो खाली दूसरों को रिझाना है। उस दिन से रूपा प्रायः दो एक बार नित्य बूटी के घर आती। बूटी ने मोहन से आग्रह करके उसके लिए एक अच्छी सी साड़ी मंगवा दी। अगर रूपा कभी बिना काजल लगाए जाए, बेरंगी साड़ी पहने आ जाती तो बूटी कहती, बहू बेटियां ऐसे जोगिया भेस अच्छा नहीं लगता है, यह भेस तो हम जैसी बुढ़ियों के लिए है। रूपा ने एक दिन कहा, तुम बूढ़ी काहे की हो गई अम्मा, लोगों को इशारा मिल जाए तो भौरों की तरह तुम पर मंडराने लगे, मेरे दद्दा तो तुम्हारे द्वार पर धरना देने लगे। बूटी ने मीठे तिरस्कार से कहा, चल मैं तेरी अम्मा की सौत बनकर जाऊंगी। अरे मेरी अम्मा तो बूढ़ी हो गई, तो क्या तेरे दादा जवान हैं? हाँ या बड़ी अच्छी मिट्टी है उनकी। बूटी ने उसकी और रसभरी आंखों से देखकर पूछा, अच्छा बता मोहन से तेरा ब्याह कर दूं? रूपा लजा गई, मुख पर गुलाब की आभा दौड़ गई। आज मोहन दूध बेचकर लौटा तो बूटी ने कहा, कुछ रुपये पैसे जुटा, मैं रूपा से तेरी बातचीत कर रही हूँ। देखा प्यार के शब्दों का जादू।